तो उन शिक्षाओं के बारे में आप क्या कहेंगे जो कहती हैं कि सब कुछ पहले से तै हैं? देखिए वो बाते हारे हुए लोग कहते हैं जिनके पास जिंदगी में दिखाने के लिए कुछ नहीं होता आप अपनी विफलताएं स्वीकार कर बहतर नहीं करना चाहते आप वे फलताओं की वज़े बताने चाहते हैं ओ वज़े आप जीवन में सफल नहीं हो पाएंगे तो आपका मतलब है कि सब कुछ कर्म से तै होता है? नो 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 कर्म यानि ये आपने क्या है? हाँ, जब आप कहते हैं मेरा जीवन मेरा कर्म है तो आप कह रहे हैं मेरा जीवन मैंने बनाया है ये जीने का सबसे गतिशील तरीका है पर अब लोगों ने इसे तोड मरोड कर ये रूप दे दिया है अयो कर्म कर्म कोई ऐसी चीज नहीं है जो आपको विरासत में मिलती है कर्म वो है जो आप अभी कर रहे हैं तो जीवन आप पर क्या फैकता है ये हमेशा आपकी पसंद नहीं होती पर आप उससे क्या बनाते हैं क्या करते हैं ये आप पर है मान लीजे एक मोड है है तो है पर आप उससे कैसे संभालते हैं वो पूरी तरह से आप पर है मान लिजी कि कोई व्यक्ति इस मोड पर क्रेश कर जाता है अब वो कहे मोड मुश्किल था, ऐसा नहीं है आप मोड पर चलना नहीं जानते थे, बस यही है जीवन के हर पहलू के साथ ऐसा ही है कर्म का यही अर्थ है, यह आपकी करनी है अगर आप सपल हुए तो बज़य आप हैं, अगर आप असपल हुए तो भी बज़य आप हैं यही बस एक संस्कृति है, जिसमें जीवन को ऐसे देखा है बाकी हर जगा वो कह रहे हैं, भगवान सब कुछ करता है अगर भगवान सब कुछ कर रहा है तो आप यहां क्यों है